Hello friends, welcome to JSSC education. स्वागत है आपका JSSC Education पर। आज हम लोग ह्यूमन राइट्स, मानवाधिकार, इस टॉपिक को पढ़ेंगे। यह टॉपिक आपके JPSC एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण है ही, साथ में अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हो या फिर BPSC की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी अन्य राज्य के पीसीएस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी अन्य वनडे एग्जाम का, जैसे JSSC CGL हो या फिर SSC CGL हो, किसी भी वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सभी एग्जाम के लिए यह टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण है। आपको इस टॉपिक से अमूमन एक दो क्वेश्चंस हर एग्जाम में देखने को मिल जाएगा, तो काफ़ी ध्यान से इस टॉपिक को हम लोग पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट आप लोगों के लिए। JSSC Education ने JSSC Education App के माध्यम से आपके लिए काफ़ी सारे कोर्सेज जो है वो लाया हुआ है। यह कोर्सेज अभी झारखंड सरकार के द्वारा जो हाल में ही अनाउंसमेंट किया गया है कि वह 2021 में सारे रिक्त पदों को भर लेगा और 2021 को एक नियुक्ति वर्ष के तौर पर झारखंड गवर्नमेंट मनाना चाह रही है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए JSSC Education ने आपके लिए JSSC CGL full video course ये लाया हुआ है। इसके अलावा JPSC के पेपर टू का जो Test Series है वो ऑलरेडी चैप्टर वाइज वो इस ऐप पे अवेलेबल है। साथ में अगर आप JSSC CGL का सेपरेट वीडियो कोर्स चाह रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि झारखंड जीके का अलग से जो है सिर्फ मैं झारखंड जीके को पढ़ना चाह रहा हूँ या फिर सिर्फ जीके को पढ़ना चाह रहा हूँ या फिर मैथ या रीजनिंग को ही JSSC CGL के पॉइंट ऑफ व्यू से आप पढ़ना चाह रहे हैं, तो उसका सेपरेट वीडियो कोर्स भी इस ऐप पे अवेलेबल है। आप JSSC CGL का Test Series भी इस ऐप के माध्यम से ले सकते हैं और डेली करंट अफेयर्स का पीडीएफ भी इस ऐप पे जो है वो डाला जाता है। और साथ में अगर आप बिहार के किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो BPSC हो या फिर कोई भी अन्य बिहार स्पेसिफिक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो उसके लिए जो बिहार का नॉलेज होना चाहिए उसका भी पीडीएफ जो है इस ऐप पे जो है वो रेगुलर डाला जा रहा है। साथ में बिहार स्पेशल का जो वीडियो है वो भी यूट्यूब के माध्यम से हम लोग आपके बीच में ला रहे हैं। तो इन सभी कोर्सेज का अगर आप लाभ उठाना चाहते हैं, इसका अगर आप फ़ायदा उठाना चाहते हैं, तो आप ज़रूर इस ऐप को Download कीजिए, इंस्टॉल कीजिए और इसका डेमो जो है वो अवेलेबल है, उसे आप ज़रूर देखिए। अगर आपको किसी भी तरह की परेशानी हो रही है तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज हम लोग क्या-क्या कवर करने वाले हैं इस टॉपिक में, उसे हम लोग एक बार देख लेते हैं। आज हम लोग समझेंगे कि मानवाधिकार क्या होता है, किसे मानवाधिकार कहते हैं, मानवाधिकार, ह्यूमन राइट्स और मौलिक अधिकार, इन दोनों में क्या अंतर है इसे समझेंगे। मानवाधिकार का इतिहास और इसकी उत्पत्ति कहाँ से है उसको भी एक बार जानेंगे। साथ में मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा, जिसे हम लोग the universal declaration of human rights कहते हैं, यूडीएचआर, इसे हम लोग पढ़ेंगे। इसके अलावा मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम, the protection of human rights act, जिसे 1993 में लाया गया था, इसको हम लोग देखेंगे। और इसी के तहत जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया था, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, इसको भी हम लोग पढ़ेंगे। और इसके अलावा जनरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, मानवाधिकार की जो पीढ़ी है, इसको हम लोग पढ़ेंगे। और इस टॉपिक से आपका सिक्स JPSC में एक क्वेश्चन भी आया हुआ है, उस क्वेश्चन को भी हम लोग देखेंगे। और ह्यूमन राइट्स कन्वेंशन जो ह्यूमन राइट्स पे अभी समय हुआ है उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। और अंत में हम लोग international bill of human rights इसको देखेंगे। इसके अलावा और भी जो इंपॉर्टेंट तथ्य हैं, फैक्ट्स जो आपको पता होने चाहिए इस टॉपिक में, उसको हम लोग देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, बारी बारी से एक टॉपिक को देखते हैं। यह वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है क्योंकि एक ही वीडियो में मैंने कोशिश की है कि इस पूरे टॉपिक को जो है खत्म कर दिया जाए, क्योंकि आप लोगों की तरफ से बार बार ये मैसेज आ रहा था कि सर जल्दी से जल्दी इस टॉपिक को खत्म कर दें, ये पूरे सेक्शन एच को खत्म कर दें। तो मैंने सोचा कि नहीं, एक ही वीडियो में इसे कवर करके जल्दी से जल्दी हम लोग फिर नेक्स्ट टॉपिक पे आएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानें कि मानवाधिकार क्या है, और इससे पहले भी हमें यह जानना जरूरी है कि अधिकार क्या होता है, किसे हम लोग राइट कहते हैं। तो सामान्य तौर पर जो अधिकार है वो किसी चीज पर नैतिक या कानूनी अधिकार को संदर्भित करता है। मीन्स किसी चीज पे अगर आपको अधिकार है तो आप कह सकते हैं कि आप नैतिक रूप से या कानूनी रूप से आपके, आप उसके हकदार हैं। तो अधिकार इसे कहते हैं कि अधिकार किसी चीज पर आपका नैतिक या कानूनी अधिकार होता है। साथ में यह भी कह सकते हैं कि अधिकारों को व्यक्तियों के उचित दावे के रूप में माना जाता है कि किसी भी चीज पर अगर आपका कोई अधिकार है तो आप उसके लिए दावा कर सकते हैं, और जिनको समाज के द्वारा स्वीकार भी किया जाता है और कानून द्वारा अनुमोदित किया जाता है। मीन्स कानूनन जो है उस चीज को जो है आपको वो दिलाने के लिए जो है बाध्य होता है कि कानून द्वारा उसका अनुमोदन या अप्रूवल मिला हुआ रहता है कि अगर आप, आपका किसी चीज पर अधिकार है तो आप कानून द्वारा जो है उस चीज को ले सकते हैं, उस राइट्स को अपना ले सकते हैं। ठीक है, अब मानवाधिकार क्या है उसे देखते हैं। तो मानवाधिकार एक ऐसा अधिकार है जो मनुष्य को उसके जन्म के साथ प्राप्त है या मानव होने के नाते उसे प्राप्त होने चाहिए। या तो आपको वो प्राप्त है ऑलरेडी, या फिर एक मानव होने के नाते आपको वो अधिकार होने चाहिए। ऐसे अधिकारों को हम लोग मानवाधिकार कहते हैं। साथ में यह अधिकार उसके जन्म से लेकर मृत्यु तक उसके साथ रहता है या फिर रहने चाहिए। आपको मानव होने के नाते वो अधिकार तो मिले हुए हैं ही, साथ में आपको वो मानव होने के नाते ऐसे अधिकार जो है मिलने भी चाहिए, मतलब आप उसके हकदार भी हैं। चाहे आपकी राष्ट्रीयता, आपका जो नेशनलिज्म जो है वो कुछ भी हो, आपकी जाति कुछ भी हो, आपका धर्म कुछ भी हो, आपका लिंग कुछ भी हो, तो आपका राष्ट्रीयता, जाति, धर्म या लिंग कुछ भी हो, आपको जो अधिकार एक मानव होने के नाते मिलने चाहिए उसे हम लोग मानव अधिकार कहते हैं। साथ में यह भी कहा जाता है कि इस अधिकार को कभी नहीं हटाया जा सकता है। मीन्स मानव होने के नाते जो आपको अधिकार मिले हुए हैं वो आपसे कभी नहीं छीना जा सकता है, पर कभी-कभी इस पर प्रतिबंध जरूर लगाया जा सकता है। और वह प्रतिबंध कब लगाया जा सकता है? जब आप कोई कानून तोड़ते हैं या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला हो, नेशनल सिक्योरिटी का मामला हो, या फिर आप किसी कानून को जो है वो नहीं मानते हैं, उसे तोड़ते हैं, तो ये अधिकार आपसे कभी-कभी जो है इस पर प्रतिबंध लगाया जाता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि थोड़ा बहुत आपका जो है मानवाधिकार वो क्लियर हुआ होगा। हम लोग जैसे जैसे इसमें आगे बढ़ते जाएंगे आपका जो ये ह्यूमन राइट्स का जो कंसेप्ट है वो और भी ज़्यादा आपको क्लियर होते जाएगा। आप लोगों के मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा कि सर मानवाधिकार में जो जो बातें आप बोल रहे हैं वो सभी तो मौलिक अधिकार की बातें हैं, तो फिर मौलिक अधिकार और मानवाधिकार में क्या फ़र्क है, क्या अंतर है? तो उसे हम लोग देखते हैं कि मौलिक अधिकार और मानवाधिकार में क्या अंतर है।
मौलिक अधिकार किसे कहते हैं और मानवाधिकार किसे कहते हैं? मौलिक अधिकार वे अधिकार हैं जो किसी देश के नागरिकों के जीवन के लिए मौलिक है, ठीक है, उसे हम लोग मौलिक अधिकार कहते हैं। और मानवाधिकार जो मैंने आपको बताया कि यह मनुष्य के उसके जन्म के साथ प्राप्त होता है और यह उसके जन्म से लेकर मृत्यु तक उसके साथ रहता है, चाहे उसकी राष्ट्रीयता कुछ भी हो, चाहे उसकी जाति कुछ भी हो, चाहे उसका धर्म या लिंग कुछ भी हो, ये आपको मानव होने के नाते आपको जन्म के साथ ही अधिकार प्राप्त होता है। यह किसी विशेष देश के लिए विशिष्ट होते हैं। मीन्स जो मौलिक अधिकार आपको एक भारतीय होने के नाते आपको भारत में प्राप्त है, हो सकता है कि यही मौलिक अधिकार आपको किसी अन्य देश में आप जाते हैं तो ये मौलिक अधिकार आपको वहां पर प्राप्त ना हो। मीन्स यह किसी विशेष देश के लिए विशिष्ट होते हैं। और मानवाधिकार के मामले में कहते हैं कि यह विश्वव्यापी स्वीकृति लिए भी होती है कि आप कहीं भी जाएं, आपकी राष्ट्रीयता कुछ भी हो, आप चाहे भारतीय हो या फिर आप अमेरिकन हो या फिर आप ब्रिटिश हो, आप किसी भी देश में जाते हैं, आप भारतीय होते हुए अगर आप ब्रिटेन में जाते हैं तो मानवाधिकार जो आपको मिला हुआ है उसकी विश्वव्यापी स्वीकृति होती है, आपको वहाँ भी वो अधिकार मिलेगा। पर मौलिक अधिकार जो आपको भारत में एक भारतीय होने के नाते प्राप्त है, आप इसके लिए किसी और देश में इसका दावा नहीं कर सकते हैं। इसको थोड़ा और अच्छी तरीके से समझते हैं। हम संविधान के आर्टिकल 14 और 15 की अगर बात करें, या आर्टिकल 14 है, इसके लैंग्वेज अगर आप देखें तो the state shall not deny to any person, यहाँ पर एनी पर्सन लिखा हुआ है, इक्वलिटी बिफोर द लॉ और the equal protection of law within the territory of India. अब यही आर्टिकल 15 की अगर बात करें तो इसका लैंग्वेज देखें कि the state shall not discriminate against any citizen on grounds only of religion, race, caste, sex, place of birth और एनी ऑफ देम। तो इन दोनों आर्टिकल को अगर आप गौर से अगर देखेंगे तो जो मैंने दो पॉइंट हाईलाइट किए हैं, एक एनी पर्सन और दूसरा एनी सिटीजन। कहने का अर्थ है कि अगर आप भारत में हैं और आपकी नागरिकता कुछ भी है, आपकी सिटीजनशिप कुछ भी है, ठीक है, आप आर्टिकल 14 के लिए हमेशा जो है इसके लिए आप एलिजिबल होते हैं। अगर आप भारतीय भी हैं तो आपको आर्टिकल 14 जो मौलिक अधिकार है वो आपका इंटैक्ट रहेगा। अगर आप ब्रिटिश भी हैं तो भी आपका जो है ये आर्टिकल 14 के तहत जो है इक्वलिटी बिफोर लॉ ये आपको एज ए फंडामेंटल राइट के तौर पर आपको यहाँ पर मिलेगा। क्योंकि फंडामेंटल राइट में जो लैंग्वेज यूज किया गया है कि टू एनी पर्सन, यहाँ पर सिटीजन की बात नहीं की गई है। आपकी सिटीजनशिप कुछ भी हो, आपको ये आर्टिकल 14 के तहत जो अधिकार मिला हुआ है वो मिलेगा। आर्टिकल 15 में जहां तक कहा गया है कि यह अधिकार जो है सिर्फ सिटीजन को मिलेगा। कौन से सिटीजन को? तो यह भारत का संविधान है, तो भारत के संविधान में भारतीयों को ही आर्टिकल 15 के तहत यह अधिकार मिलेगा। इसका अर्थ है कि आर्टिकल 14 जो है वो, वो सभी व्यक्तियों को प्राप्त है और आर्टिकल 15 में जो अधिकार है वो सिर्फ यहाँ के नागरिकों को प्राप्त है। तो हम कह सकते हैं कि आर्टिकल 14 इसलिए सभी को प्राप्त है क्योंकि यह अधिकार एक मानव अधिकार का जो है इसमें कंसेप्ट आता है कि मानव अधिकार होने के नाते, एक मानव होने के नाते आपको यह अधिकार हर जगह मिलने चाहिए। इसलिए भारतीय संविधान द्वारा इस जो अधिकार को है सभी व्यक्तियों के लिए दे दिया गया है और आर्टिकल 15 में इसे सिर्फ मौलिक अधिकार के तौर पर यहाँ के सिटीजन को दिया हुआ है।
इसको और भी हम लोग अच्छी तरीके से आगे समझेंगे। आप बस इतना ध्यान रखें कि आर्टिकल 14 जो है वो सभी व्यक्तियों के लिए है और आर्टिकल 15 जो है वो, वो सिर्फ भारतीयों के लिए, मीन्स यहाँ के नागरिकों के लिए है। अब देखें, किसी देश के नागरिकों के लिए मौलिक अधिकार जो अधिकार संविधान में वर्णित है और कानून के तहत लागू करने योग्य है। मीन्स मौलिक अधिकार वो अधिकार होते हैं जो कि आपके संविधान में वर्णित होते हैं और कानून के तहत लागू करने योग्य होते हैं। आपके मौलिक अधिकार आपके संविधान में आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक वर्णित है और यह आपको कानून के तहत आप इसका जो है डिमांड कर सकते हैं। अगर किसी भी मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के पास जो है रिट जो है वो दायर कर सकते हैं। और मानवाधिकार के मामले में कहा जाता है कि मानवाधिकार वो अधिकार है जिनकी एक इंसान को सम्मान और स्वतंत्रता के साथ जीवित रहने की आवश्यकता होती है। कि ऐसे अधिकार की आवश्यकता आपको सम्मान और स्वतंत्रता के साथ जीवित रहने के लिए होती है। मौलिक अधिकारों में केवल वो अधिकार शामिल हैं जो एक सामान्य जीवन के लिए बुनियादी है। मीन्स एक जनरल लाइफ के लिए जो बुनियादी अधिकार होते हैं वो मौलिक अधिकार होते हैं। और मानव अधिकार इसके विपरीत वो अधिकार है जो वास्तविक जीवन के लिए बुनियादी है और निरपेक्ष है, मीन्स एब्सोल्यूट है, जिसको कि छीना नहीं जा सकता है। जैसे कि अगर देखें कि कॉन्स्टिट्यूशन में जो आर्टिकल 20 और 21 है वो एब्सोल्यूट राइट है। ये दोनों जो है ये आपका एब्सोल्यूट राइट है, निरपेक्ष अधिकार है। इसको आप लोग मानव अधिकार के तौर पे भी ले सकते हैं कि चूंकि यह मानव अधिकार था और इसको जो है सारे सिटीजन को जो है दिया जाना चाहिए था, इसीलिए इसको एज ए फंडामेंटल राइट आपके कॉन्स्टिट्यूशन में शामिल किया गया है। यह अधिकार क्या है? Protection of life and personal liberty और protection in respect of conviction for offences. ठीक है, नो पर्सन का जो है वर्ड यहाँ पर यूज किया गया है, यहाँ पर भी नो पर्सन का वर्ड का यूज किया गया है। यह अधिकार आपकी किसी भी स्थिति में इसको छीना नहीं जाता है। जब भी इमरजेंसी के भी हालात हो, मीन्स आपातकाल का भी हालात हो, इमरजेंसी भी लग जाए कंट्री में, तो भी आर्टिकल नंबर 20 और 21 आपको ये आपको दिए हुए होते हैं, इसको जो है आपसे नहीं छीना जाता है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो है यह दोनों अधिकार आपके मानवाधिकार के तौर पर जो है आपको मिले हुए हैं, इसीलिए इसको कभी जो है आपसे छीना नहीं जाता है। बहुत सारे ऐसे मानवाधिकार हैं जिस पे प्रतिबंध लगाया जाता है, उसकी चर्चा हम लोग आगे करेंगे। आगे इसमें और देखें तो मौलिक अधिकार देश विशिष्ट होते हैं, अर्थात ये अधिकार अलग-अलग देशों में भिन्न हो सकते हैं। मानवाधिकार की वैश्विक स्वीकृति है, जिसका अर्थ है कि सभी मानव इन अधिकारों का आनंद लेते हैं। यह किसी देश के लिए विशिष्ट होता है, मीन्स जो अधिकार आपको मौलिक अधिकार के रूप में यहाँ प्राप्त है, हो सकता है कि यह अधिकार आप किसी और देश में जाएं तो वहां पर आपको प्राप्त न हो, पर मानवाधिकार की वैश्विक स्वीकृति होती है, ग्लोबल जो है इसका जो एक्सेप्टेंस होता है, जिसका अर्थ है कि सभी मानव इन अधिकारों का आनंद ले सकते हैं। मौलिक अधिकार स्वतंत्रता के अधिकार के मूल सिद्धांत पर निर्भर करता है और जो मानवाधिकार है वो सम्मान के साथ जीवन के अधिकार पर आधारित है। मौलिक अधिकारों की गारंटी देश के संविधान के तहत दी जाती है, मीन्स आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वह इसकी गारंटी देता है और मानवाधिकार की गारंटी जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे मान्यता प्राप्त है। मीन्स इसकी कोई गारंटी नहीं देता है, पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसका जो है उसको मान्यता प्राप्त है, इसीलिए यह अधिकार आपको मिले हुए होते हैं।
मौलिक और मानवाधिकार दोनों ही प्रकृति में परिवर्तनीय है। मौलिक अधिकार कानून के अंतर्गत अदालत द्वारा लागू किया जाता है। मीन्स अगर मौलिक अधिकार का आपका हनन होता है तो कानून के अंतर्गत अदालत के द्वारा इसको लागू कराया जाता है, जबकि मानवाधिकार संयुक्त राष्ट्र संगठन द्वारा लागू किया जाता है। इसका अर्थ है कि अगर किसी के मानवाधिकार का उल्लंघन होता है तो संयुक्त राष्ट्र संगठन जो है इसका संज्ञान लेता है और वह इस पे जो है जो भी कार्रवाई होता है वो करता है। ठीक है, मौलिक अधिकार एक लोकतांत्रिक समाज के विचारों से प्राप्त होते हैं। मीन्स एक डेमोक्रेटिक कंट्री का जो विचार होता है उससे मौलिक अधिकार बनता है कि क्या क्या मौलिक अधिकार आपको मिलने चाहिए, जो कि एक गारंटी के तौर पर आपको यह होने चाहिए जिससे कि आपका ओवरऑल डेवलपमेंट हो सके। ठीक है, इसके विपरीत मानव अधिकार सभ्य राष्ट्रों के विचारों से उत्पन्न होते हैं। जो सिविलाइज्ड नेशन होते हैं उनके विचारों से यह मानवाधिकार उत्पन्न होता है। तो ये दोनों मौलिक अंतर है, मौलिक अधिकार और मानवाधिकार में। आप में से बहुत सारे लोगों को अभी भी इसमें डाउट होगा कि सर आपने इतना कुछ बता दिया पर हमारे पल्ले कुछ नहीं पड़ा, कुछ समझ में नहीं आया कि ये दोनों में क्या अंतर है। तो चलिए मैं आपको थोड़ा सा और क्लियर करने की कोशिश करता हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों के मन में यह भी सवाल उठ रहा होगा कि ह्यूमन राइट और फंडामेंटल राइट, मानवाधिकार और मौलिक अधिकार, इन दोनों में पावरफुल कौन है? मीन्स आपके मन में यह भी सवाल उठ रहा होगा कि ज़्यादा पावर किस अधिकार में है। तो चलिए हम लोग थोड़ा सा जो है इसको अच्छे से समझते हैं कि कौन ज़्यादा जो है पावरफुल है आपके टर्म में अगर कहा जाए, या फिर किसका दायरा बड़ा है। तो अगर दायरे की बात की जाए तो अगर यह मानवाधिकार का दायरा है तो यह आपका मौलिक अधिकार का दायरा है। किसी एक कंट्री के सापेक्ष में हम लोग बात कर रहे हैं कि अगर मानव अधिकार आपका ये है, इसका एरिया इतना बड़ा है कि आपको क्या-क्या अधिकार मिलने चाहिए, तो मौलिक अधिकार का एरिया ये है। मीन्स दायरे के रूप में अगर कहा जाए तो मानव अधिकार का दायरा बड़ा है। मीन्स मानव अधिकार में सारे अधिकार शामिल हो जाते हैं, जैसे जीवन जीने का अधिकार, काम करने का अधिकार, आराम करने का अधिकार, स्वच्छ वातावरण में जीने का अधिकार, स्वच्छ पानी पीने का अधिकार, हर तरह का अधिकार जो है आपका एक मानव अधिकार में शामिल होता है। पर मौलिक अधिकार में वे सभी अधिकार ही शामिल होते हैं जो कि एक राज्य गारंटी के तौर पर आपको अवेलेबल करा सकता है, जो कि आपके संविधान में वर्णित होता है, और अदालत इस अधिकार का अगर हनन होता है तो उसके लिए अदालत के पास आप जा सकते हैं। जैसे जैसे आपका देश और संबल होते जाता है, देश की आर्थिक स्थिति और बेहतर होती जाती है, तो ये मानवाधिकार जो होता है वो फंडामेंटल राइट का जो है पार्ट बन जाता है, इसका हिस्सा बन जाता है। तो इससे ये समझ में आता है कि जो मानवाधिकार का दायरा है ये बड़ा है और मौलिक अधिकार का जो दायरा है ये छोटा है। पर जैसे जैसे आप उन्नति की ओर बढ़ते जाते हैं, आपका देश विकास की ओर और बढ़ते जाता है, तो मौलिक अधिकार का जो दायरा जो है वो बढ़ना शुरू कर देता है। अब पावरफुल कौन है? मीन्स दायरा में तो देख लिए कि ये अगर मानव अधिकार है, ह्यूमन राइट्स है, और ये आपका फंडामेंटल राइट है, तो फंडामेंटल राइट का जो दायरा है वो ह्यूमन राइट के दायरे से छोटा है। पर अगर पावर की बात करें कि, कि कौन सा अधिकार आपको सशक्त रूप से प्राप्त है, कि किसके लिए आप कोर्ट जा सकते हैं, तो बेशक फंडामेंटल राइट का जो अधिकार है उसके लिए आप कोर्ट जा सकते हैं, उसके लिए आप कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं कि आपके मौलिक अधिकार का हनन हुआ है, तो आप इसके लिए कुछ संज्ञान लें। पर जैसे जैसे देश की जो आर्थिक स्थिति है, देश और संबल होते जाएगा, बहुत सारे ह्यूमन राइट्स जो आपको मिलने चाहिए उसको फंडामेंटल राइट्स का पार्ट बनाया जा सकता है।
तो हो सकता है कि अब आपको क्लियर हुआ हो कि यह किस तरह से आपको मिल, मिले हुए हैं। जैसे कि जो फंडामेंटल राइट का मैंने आपका एग्जाम्पल दिया आर्टिकल 14 और 15 का, तो आर्टिकल 14 जो है वो सभी व्यक्तियों को प्राप्त है। मीन्स वो एज ए मानव अधिकार, कोई भी मानव जो भारत में रह रहा हो अभी उसको वो अधिकार प्राप्त है। लेकिन आर्टिकल 15 के तहत वो सिर्फ वो सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। हो सकता है कि आने वाले दिनों में आर्टिकल 15 का जो लैंग्वेज है उसको सिटीजनशिप का वर्ड हटा के उसको सभी नागरिकों के लिए कर दिया जाए। आपका देश इतना सक्षम हो जाए कि उसमें जो जो अधिकार एक भारतीयों को मिलना चाहिए वह सारे व्यक्तियों को देने के लिए सक्षम हो जाए। तो इस तरह से वहां पर आप कह सकते हैं कि मानवाधिकार के तहत जो है हमारा मौलिक अधिकार का दायरा और बढ़ गया। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपका कुछ इसमें क्लियर हुआ होगा। अगर अभी भी आपका क्लियर नहीं हुआ है तो आप दोबारा से इस वीडियो को देखें, आपका बहुत सारी चीज़ें इसमें क्लियर हो जाएगी। प्री एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये आपके लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर जब आप मेंस एग्जाम लिखने जाएंगे या फिर इंटरव्यू में जाएंगे तो हो सकता है कि ये चीज़ें आपको काफ़ी हेल्प करे। चलिए इसमें अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब इसका इतिहास देखते हैं कि मानवाधिकार का इतिहास कहाँ से है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है। तो इसका जो इतिहास है वो फ्रेंच रिवोल्यूशन के समय से ही है। फ्रांसीसी क्रांति के समय से ही बहुत सारे लोगों का जो है मानवाधिकार का हनन हुआ था, बहुत सारे नरसंहार हुए थे, बहुत सारे लोगों को जो है उत्पीड़न का सामना करना पड़ा था। तो उसी समय से एक मानवाधिकार का जो बात वो सामने आया था कि मनुष्य को जो है कुछ बेसिक अधिकार मिलने चाहिए, जिससे कि उसे एक इंसान के तौर पर जो उसको जीवन मिला है उसको सही ढंग से वो जी पाए। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन के समय से ही मानवाधिकार की मांग जो है वो चलती आ रही है। पर सबसे ज़्यादा जो उल्लंघन हुआ है मानवाधिकार का वह 1900 के बाद हम दो ऐसी घटनाओं को देखते हैं जहां पर मानवाधिकार का खुलकर उल्लंघन हुआ है, काफ़ी सारे लोग इससे जो है प्रभावित हुए हैं। तो ये दो घटना थी, एक प्रथम विश्व युद्ध जो 1914 से लेकर 1918 तक चला और द्वितीय विश्व युद्ध जो उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 तक चला। ये दो घटनाएं जो विश्व पटल पर घटित हुई, इसमें मानवाधिकारों का खुलकर उल्लंघन किया गया। मीन्स लोगों का कत्लेआम किया गया, नरसंहार किया गया, लोगों का उत्पीड़न हुआ। काफ़ी सारे ऐसी घटनाएं घटी जहां पर हम कह सकते हैं कि ऐसी घटनाएं एक मानव होने के नाते नहीं होनी चाहिए थी। तो वहां से फिर मानवाधिकार की जो बात काफ़ी जोर शोर से चलने लगी कि नहीं, अब जो है मनुष्य को कुछ अधिकार मिलने चाहिए और वह एक मानव होने के नाते उसे प्राप्त होने चाहिए। तो द्वितीय विश्व युद्ध में हुए अपार जनहानि, नरसंहार और मानव उत्पीड़न को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र आम सभा में means United Nation General Assembly में इस बात पर चर्चा भी की गई और मानव को कुछ मूलभूत अधिकार होने चाहिए इस पर बात भी किया गया। और इसी को ध्यान में रखते हुए the United Nations Commission on Human Rights UNCHR इस संस्था की स्थापना की गई। किसके द्वारा? United Nation Economic and Social Council के द्वारा। हमने जब संयुक्त राष्ट्र संघ पढ़ा था तो उसमें मैंने बताया था कि जो एक संस्था है इसके अंतर्गत यूनाइटेड Nation Economic and Social Council, उसके द्वारा United Nation Commission on Human Rights जैसी एक संस्था बनाई गई और इस संस्था का जो है स्थापना 1946 में किया गया था, जिसका काम था कि मानवाधिकारों को बढ़ावा देना, कि कौन कौन सी ह्यूमन राइट्स होते हैं उसको बताना और इस पे जो है जोर देना कि इन सभी मानवाधिकारों को जो है वो व्यक्तियों को प्राप्त होने चाहिए और ऐसे अधिकार मनुष्यों को मिलने चाहिए। इसी को ध्यान में रखते हुए जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में पहली बार यह संगठन मिला और मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा के लिए एक मसौदा समिति की स्थापना की। कौन कौन से मानव अधिकार होने चाहिए, इसकी एक सार्वभौमिक घोषणा होनी चाहिए। तो ऐसी ही घोषणा करने के लिए एक मसौदा समिति की स्थापना की गई और इसी समिति की अनुशंसा पे जो है 10 दिसंबर 1948 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानवाधिकार की सार्वभौमिक घोषणा को स्वीकृति दे दी गई, जिसे हम the Universal Declaration of Human Rights UDHR के नाम से भी जानते हैं। यह सार्वभौमिक घोषणा है क्या, इसे हम लोग अब देखते हैं। तो यह है आपका मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा। 10 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को यूनाइटेड नेशन के द्वारा जो है इसे अपनाया गया था। इसमें टोटल जो है 30 अनुच्छेद हैं। अगर आप देखेंगे इसको गौर से तो इसमें आपको 30 अनुच्छेद जो है वो नजर आएंगे। हर एक अनुच्छेद में कुछ न कुछ अधिकारों की बात की गई है। ठीक है, क्या क्या बात की गई है कि लोगों को जो है ये अधिकार मिलने चाहिए, लोगों को ऐसे अधिकार मिलने चाहिए, लोगों को फलना ढिमकाना, बहुत सारी चीज़ें बातें इसमें की गई है। अगर आपको देखने में आप इंटरेस्टेड हैं तो इसका पीडीएफ मैं जो है आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, आप इसे एक बार देख लेंगे तो अच्छा रहेगा। नहीं भी देखेंगे तो कोई बात नहीं है, मैं इसे आपको इंपॉर्टेंट जो भी इसमें चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, पर आपको लगता हो कि नहीं मन की संतुष्टि के लिए हमें इसको देखना चाहिए तो टेलीग्राम पे मैं इसे शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो यह था मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा। इसका इंग्लिश में भी जो है वो अवेलेबल है, यही मेन डॉक्यूमेंट जो है यूनाइटेड नेशन की तरफ से जो जारी किया गया था वो ये है। इसको भी मैं शेयर कर दूंगा, जो इंग्लिश मीडियम के होंगे वह भी इसको देखकर अपनी आत्मा को संतुष्टि दे सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि इसे हमें जानना क्या है। 10 दिसंबर 1948 को यह Universal Declaration of Human Rights इसको स्वीकृति दी गई, तो यह डेट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह सभी मनुष्यों के अधिकारों और स्वतंत्रताओं को सुनिश्चित करता है। ठीक है, सभी मनुष्यों को क्या अधिकार मिलने चाहिए, क्या फ्रीडम मिलना चाहिए, यह सभी बातें जो है इस घोषणा में की हुई है, इस डिक्लेरेशन में इन सभी बातों की चर्चा की गई है। जब Universal Declaration of Human Rights की स्वीकृति दी जा रही थी तो उस समय United Economic and Social Council में 58 सदस्य थे, उसमें से 48 सदस्यों ने इसके पक्ष में जो है मतदान किया और शेष ने या तो मतदान किया ही नहीं या फिर उसे वो अलग रहे, मीन्स एब्सटेंड रहे। तो 48 लोगों ने इस पर जो है अपनी मोहर लगा दी और एक तरह से सर्वसम्मति से इस डिक्लेरेशन को जो है स्वीकृत कर लिया गया, पास कर दिया गया। ठीक है, चूंकि 10 दिसंबर 1948 के दिन यह जो है घोषणा की गई थी, तो 10 दिसंबर का दिन जो है आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसीलिए 1950 में यूनाइटेड नेशन के द्वारा यह घोषणा किया गया कि ह्यूमन राइट्स डे 10 दिसंबर को हर साल मनाया जाएगा। तो आप 10 दिसंबर का दिन जो है ये याद रखेंगे, यह मानव अधिकार दिवस के रूप में हर साल मनाया जाता है।
और यह कब से मनाया जा रहा है? तो 1950 से। 1950 में ही संयुक्त राष्ट्र संघ ने यह कहा कि अब से 10 दिसंबर का दिन जो है हम लोग मानवाधिकार दिवस के रूप में मनाएँगे। अभी तक सबसे ज्यादा भाषाओं में अनुवादित दस्तावेज है ये, ट्रांसलेटेड डॉक्यूमेंट है ये। 2020 तक 524 भाषाओं में इसका अनुवाद किया जा चुका है। 2016 में ही 500 भाषाओं में अनुवाद होने का जो है इसने रिकॉर्ड बनाया था और अब तक जो है 2020 तक 524 भाषाओं में इसका अनुवाद किया गया है। तो सबसे ज़्यादा अनुवादित दस्तावेज है ये, या आप याद रखेंगे कि ऐसा कोई ऐसा डॉक्यूमेंट जो कि सबसे ज़्यादा भाषाओं में अनुवादित हुआ हो तो वह कौन सा है? The universal declaration of human rights, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा। इसमें कुल 30 अनुच्छेद हैं जो आपको मैंने अभी दिखाए। कौन कौन सा अनुच्छेद आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो हम लोग देखते हैं। इसमें अनुच्छेद 1 से लेकर 21 तक जो है यह नागरिक और राजनीतिक अधिकार की बात करता है, मीन्स सिविल और पॉलिटिकल राइट की बात करता है कि कौन कौन सा अधिकार आपको मिलने चाहिए। जीवन जीने का अधिकार मिलना चाहिए, स्वतंत्रता का अधिकार मिलना चाहिए, सुरक्षा का अधिकार मिलना चाहिए, राइट टू इक्वलिटी मिलना चाहिए, समानता का अधिकार मिलना चाहिए, कानून के समक्ष समानता का अधिकार मिलना चाहिए, कहीं भी घूमने फिरने और निवास करने की स्वतंत्रता का अधिकार मिलना चाहिए, freedom of speech and expression का जो है वो अधिकार मिलना चाहिए, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार मिलना चाहिए। तो ये सभी बातें आपकी 1 से लेकर 21 तक अनुच्छेद में की गई है। मोटे मोटे आप इस तरह से इसको याद रखेंगे कि 1 से लेकर 21 तक नागरिक और राजनीतिक अधिकार की बात इसमें की गई है इस universal declaration of human rights में। अनुच्छेद 22 से लेकर 27 तक आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार की बात की गई है। इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल जो राइट होने चाहिए आपको उसकी बात की गई है। यह किस तरह का अधिकार है? तो काम का अधिकार, मीन्स आपको काम करने का अधिकार मिलना चाहिए। काम कर रहे हो तो काम करने के साथ साथ आराम का भी अधिकार मिलना चाहिए। ऐसा ना हो कि आपको सिर्फ काम, आपसे काम कराया जाए, आपको काम तो दे दिया जाए पर आपसे ये कहा जाए कि आप आराम ही ना करेंगे, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए आप देखते होंगे कि जो संडे का दिन होता है, रविवार का दिन होता है, वो हर जगह छुट्टी का दिन होता है, तो वो आराम के अधिकार के अंतर्गत अंतर्गत ही वो आता है। सामाजिक सुरक्षा में सोशल सिक्योरिटी का अधिकार होना चाहिए, सांस्कृतिक जीवन में भाग लेने का अधिकार भी होना चाहिए। तो ये सभी अधिकार की बात जो है वो अनुच्छेद 22 से लेकर 27 तक में आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकार के तहत जो है वो आपको देने की बात की गई है। अनुच्छेद 28 से लेकर 29 तक में सामुदायिक अधिकार मीन्स एक कम्युनिटी बेस्ड जो अधिकार होने चाहिए, जैसे कि स्वच्छ पर्यावरण में जीने का अधिकार, स्वच्छ पेयजल पीने का अधिकार। तो एक सामुदायिक तौर मीन्स एक सामाजिक तौर पर, एक समुदाय के तौर पर जो अधिकार आपको मिलने चाहिए उसकी बात 28 से लेकर 29 तक में की गई है। यह तीनों जो है वो आगे मैं फिर से इसकी चर्चा करूंगा। ये तीनों आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। JPSC में इससे एक बार क्वेश्चन पूछा भी गया है, डायरेक्ट इससे क्वेश्चन तो नहीं था कुछ, लेकिन क्वेश्चन का जो प्रकृति था वो इसी तरह का था। अगर आपको ये ध्यान में रहता तो आप उसके आंसर को बहुत ही आराम से कर सकते थे। उसकी चर्चा हम लोग आगे अभी करेंगे। तो आप मोटे मोटे तौर पर यह याद रखें कि अनुच्छेद 1 से लेकर 21 तक नागरिक और राजनीतिक अधिकार की बात की गई है, जिसमें कि आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कौन कौन सा अधिकार मीन्स इंडिविजुअल के तौर पर आपको जो अधिकार मिलने चाहिए।
22 से लेकर 27 में आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक, मीन्स उससे आगे बढ़कर जो अधिकार आपको मिलने चाहिए उसकी बात अनुच्छेद 22 से लेकर 27 में की गई है। और उससे आगे बढ़कर एक समुदाय के तौर पर जो अधिकार की बात की गई है वो अनुच्छेद 28 और 29 में की गई है। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि इसको आप ध्यान में रखेंगे। अब हम लोग देखें कि the United Nation Commission on Human Rights जो था, जिसको बनाया गया था 1946 में, इसने क्या-क्या काम किया। तो यह 1946 में बनाया गया था, लेकिन यह आलोचना का शिकार हो गया। क्यों हो गया, क्यों इसको क्रिटिसाइज किया गया? तो इसको क्रिटिसाइज करने का रीजन ये था कि जो भी सदस्य इसमें थे, जिस भी कंट्री के सदस्य इसमें थे, उसी कंट्री में खुलकर मानवाधिकारों का उल्लंघन हो रहा था और यह कमीशन जो है आंख मूंदे हुए था। मीन्स इसके मेंबर होते हुए भी, मीन्स उस कंट्री के मेंबर इसके सदस्य होते हुए भी वो इसके लिए कुछ भी नहीं कर रहे थे और वहां पर मानवाधिकारों का खुलकर उल्लंघन हो रहा था। तो यह कहा गया कि जब ऐसे देशों में जहां कई मानवाधिकार का उल्लंघन हो रहा है और ऐसे देशों के प्रतिनिधि इसके सदस्य हैं, तो फिर इसके रहने का क्या मतलब है। तो ऐसे में क्या किया गया, 2006 में इसकी अंतिम बैठक हुई जेनेवा में और इसी वर्ष इसे संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में जो है इसको प्रतिस्थापित कर दिया गया, इसको चेंज कर दिया गया। Means United Nation Human Right Council में इसको बदल दिया गया, इस संस्था को खत्म करके इसको इसमें चेंज कर दिया गया। अब हम लोग देखते हैं कि United Nations Human Right Council क्या है। दोनों में बस थोड़ा सा ही डिफरेंट है नाम में देखेंगे तो यहाँ पर U N C H R है और यहाँ पर U N H R C है। तो इसको आप ध्यान में रखेंगे, कंफ्यूज नहीं कर जाए आप। यहाँ पर United Nation Commission of Human Rights है, यहाँ पर United Nation Human Rights Council है, ये परिषद है और ये आयोग है। ठीक है, इसकी स्थापना 2006 में हुई। मुख्यालय कहाँ है इसका? जेनेवा में। ये सब आप ध्यान में रखेंगे कि एग्जाम में यह फ्रीक्वेंट पूछा जाता है। यह परिषद Office of the High Commissioner for Human Rights, जिसे हम लोग ओ एच सी एच आर या फिर जिसे हम लोग United Nation Human Right Office के नाम से भी जानते हैं, इसके साथ मिलकर काम करती है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट्स जो ऑफिस है, जिसके बारे में अभी मैंने बात की कि इसके साथ मिलकर काम करती है, ये ये क्या है? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में ही की गई थी और इसका मुख्यालय भी जेनेवा में है। और यह जो है यूएन सेक्रेटेरिएट का एक विभाग है। मैंने जब आपको यूनाइटेड नेशन में आपको बता रहा था, पढ़ा रहा था, तो मैंने कहा था कि उसका एक अंग जो है सेक्रेटेरिएट है, तो उसी सेक्रेटेरिएट का एक डिपार्टमेंट जो है वो United Nation Human Right Office है, जो मानवाधिकारों को बढ़ावा देने और उनकी रक्षा के लिए काम करता है और अंतर्राष्ट्रीय कानून के तहत गारंटीकृत है। ठीक है, और 1948 के मानवाधिकारों की सार्वजनिक घोषणा में निर्धारित है। मीन्स जो अधिकार आपको Universal Declaration of Human Rights के तहत मिले हुए हैं, उसी को आपको दिलाने का जो काम है वो इस ऑफिस का है और ये ऑफिस ये United Nation Human Right Council के साथ मिलकर काम करती है। इसका मुख्यालय जिनेवा में है और इस ऑफिस की स्थापना उन्नीस में हो गई थी और यह यूएन सेक्रेटेरिएट का एक विभाग है, एक डिपार्टमेंट है। और यूएन सेक्रेटेरिएट क्या है? यूएन का एक अंग है। ठीक है, तो इतनी बातों को आप ध्यान में रखेंगे। अब हम लोग international covenant on civil and political rights इसको देखेंगे कि कैसे कैसे मानवाधिकारों पर और चर्चा होती चली गई, क्योंकि एग्जाम में कभी-कभी ये पूछा जाता है, तो इसको एक बार हम लोग देख लेते हैं। यह एक बहुपक्षीय संधि है, जो इंटरनेशनल कवेनेंट है, ये एक बहुपक्षीय संधि है जो व्यक्तियों के नागरिक और राजनीतिक अधिकारों की बात करता है, मीन्स सिविल और पॉलिटिकल राइट्स की बात करता है, जिसमें जीवन का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता, भाषण की स्वतंत्रता, सभा की स्वतंत्रता आदि शामिल है। तो इन सभी अधिकारों की बात जो है यह बहुपक्षीय संधि करता है और यह संधि 1966 में अपनाया गया। मीन्स 1946 में यूएनसीएचआर की स्थापना की गई। 1948 में जो universal declaration of human rights को लाया गया और 1966 में इस बहुपक्षीय संधि के द्वारा व्यक्तियों के नागरिक और राजनीतिक अधिकारों की जो बात करता है इसको अपनाया गया। ठीक है, तो इन सभी बातों को आप क्रमवार तरीके से याद रखें कि कैसे कैसे ह्यूमन राइट्स पे जो है बातें आगे बढ़ती चली गई, तब आपको ये और अच्छे से समझ में आएगा। इसके बाद पेरिस प्रिंसिपल जो है, पेरिस सिद्धांत के नाम से जिसे जानते हैं, ये आया। ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में पेरिस में मानवाधिकारों के संवर्धन मीन्स प्रमोशन और संरक्षण प्रोटेक्शन के लिए एक बहुपक्षीय संधि का जो है वो आयोजन किया गया था। और ये जो पेरिस प्रिंसिपल था या मानवाधिकारों के संरक्षण और संवर्धन के लिए जो राष्ट्रीय संस्थान थे उसकी स्थिति और कामकाज को यह मॉनिटर करता था कि जो भी संस्थान इसके लिए काम कर रहे हैं वो कैसे काम कर रहे हैं, उनकी काम करने की दिशा क्या है, उनके काम करने का तरीका क्या है और वो इस क्षेत्र में सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, इन सभी का जो है मॉनिटर करना, उनका प्रोटेक्शन करना, उनका प्रमोशन करना, ये सभी काम जो है पेरिस प्रिंसिपल में एक बहुपक्षीय संधि के तौर पे की गई। तो आपसे ये सब चीज़ नहीं पूछा जाएगा, आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा कि मानवाधिकारों के लिए जो पेरिस प्रिंसिपल बहुपक्षीय संधि हुई थी वो कब हुई थी, तो ये ईस्वी आप याद रखेंगे उन्नीस सौ इक्यानवे, आपके लिए बस यही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक world conference on human rights जो है वो हुआ था। ये कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में वीना ऑस्ट्रिया में हुआ था। ये डेट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि जून उन्नीस सौ तिरानवे में world conference on human rights हुआ था। अगर आप मंथ याद ना भी रखें तो आप सिर्फ जो है ये ईस्वी याद रखें कि उन्नीस सौ तिरानवे में ह्यूमन राइट्स का एक विश्वव्यापी जो है सम्मेलन आयोजित किया गया था। कहाँ? वियना ऑस्ट्रिया में। इसी में Vienna declaration on human rights को अपनाया गया। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि Vienna declaration on human rights कब अपनाया गया? तो उन्नीस सौ तिरानवे में अपनाया गया। किसमें? World conference on human rights में। जब इतने तरह से इंटरनेशनल प्रेशर आने लगा सारे कंट्रीज पे कि आप भी जो है अपने कंट्री के लिए कुछ ह्यूमन राइट्स के नियम लाइए, कुछ एक्ट लाइए, कुछ ऐसा व्यवस्था लाइए जिससे कि मानवाधिकारों की रक्षा हो पाए, तो विवश होकर बहुत सारे कंट्रीज ने जो कि इस डिक्लेरेशन पे हस्ताक्षर किए थे और भारत तो इसका स्थापना सदस्य के तौर पर यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स जो था उस पर साइन किया हुआ था, तो भारत के लिए दबाव बढ़ने लगा कि वह मानवाधिकारों की रक्षा करने के लिए कोई एक्ट लाए। तो इसी दिशा में आगे बढ़ते हुए भारत सरकार ने protection of human rights act लाया। ठीक है, क्योंकि भारत सरकार के द्वारा इसके संविधान में यह बात की गई है कि जो इंटरनेशनली अगर किसी चीज़ को यह अपनाता है किसी संधि को अपनाता है तो वह उसको दे, अपने देश में लागू करेगा। ये किस आर्टिकल में इसकी बात की गई है तो उसे हम लोग देखते हैं। तो आर्टिकल अगर 51 देखेंगे तो इसमें कहा गया है कि promotion of international peace and security. इसी चीज को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार अगर कोई इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी की बात को करता है तो फिर यह भारत सरकार की एक तरह से बाध्यकारी हो जाता है कि वह कानून के द्वारा जो है इस चीज़ को अपने देश में इंप्लीमेंट कराए। तो इसी को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने protection of human rights act लाया था। यह एक्ट कब आया? तो यह एक्ट 28 सितंबर 1993 को जो है यह प्रभाव में आया। इस डेट को आप याद रखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे 28 सितंबर को protection of human right act जो है ये लाया गया। इसमें टोटल आठ चैप्टर है और सेक्शन जो धारा है 43 धारा है। इसको आप ध्यान में रखेंगे कि एट चैप्टर है और 43 धारा है। आप इसको अगर ध्यान में ना भी रखें तो सिर्फ सेक्शन को ध्यान में रखें कि 43 सेक्शन है इसमें। हर एक सेक्शन में अलग अलग बातें की गई है, जो इंपॉर्टेंट होगा वो हम लोग उस पर चर्चा करेंगे। इसमें दो बार संशोधन किए गए 2006 में और 2019 में। 2006 का जो संशोधन था वो उतना व्यापक नहीं था, पर 2019 का जो संशोधन है वो काफ़ी व्यापक था। काफ़ी ब्रॉड चेंजेस जो इस एक्ट में किए गए उसे हम लोग देखेंगे अभी कि कौन कौन से चेंजेस इसमें किए गए थे। इसके तहत तीन जो है संस्था का गठन किया गया। एक नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन जिसे हम लोग एनएचआरसी कहते हैं, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। इसकी बात इस एक्ट के अधिनियम के सेक्शन तीन में की गई है, धारा तीन में की गई है। और ये नेशनल ह्यूमन राइट जो कमीशन है यह 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को जो है इसका गठन किया गया। ठीक है, 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। उसी तरह से हर राज्य में स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन की बात की गई है कि हर एक स्टेट में जो है राज्य मानवाधिकार आयोग का जो है गठन किया जाएगा। इसकी बात इस एक्ट के धारा 21 में की गई है, सेक्शन 21 में की गई है। और इसी तरह जो तीसरी इंपॉर्टेंट संस्था है वह है ह्यूमन राइट कोर्ट्स। इसकी बात सेक्शन 30 और 31 में की गई है कि ह्यूमन राइट्स कोर्ट का जो है इसका स्थापना किया जाएगा इस एक्ट के अंतर्गत। अब हम लोग नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, इसके बारे में थोड़ा डिटेल देखेंगे क्योंकि एग्जाम में जो है क्वेश्चन इससे काफी पूछा जाता है। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन को पढ़ने से पहले हम लोग मानव अधिकार की जो परिभाषा है वो देखते हैं कि इसकी परिभाषा यूएन के द्वारा क्या दी गई और हमारा जो एक्ट है protection of human rights act, इसमें क्या दिया गया और दोनों में मूलभूत अंतर क्या है, मूल अंतर क्या है, उसे समझने की कोशिश करते हैं। यूएन के द्वारा जो इसका परिभाषा दिया गया है वो यह है कि human rights are rights inherent to all human beings regardless of race, sex, nationality, ethnicity, language, religion of और any other status. Human rights includes the right to life and liberty, freedom for slavery and torture, freedom of opinion and expression, the right to work and edu- education and many more. Everyone is entitled to this right without discrimination. ये बातें संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जो परिभाषा दी गई है मानवाधिकार की, उसमें ये बात कही गई है। और हमारे एक्ट में जो protection of human right act है उसमें ह्यूमन राइट का जो परिभाषा दिया गया, डेफिनेशन दिया गया है, वह सेक्शन दो के अंतर्गत दिया गया है, इसे आप ध्यान में रखेंगे। और क्या कहा गया है कि human rights means the rights relating to life, liberty, equality and dignity of the individual guaranteed under the constitution और embodied in the international covenants and enforceable by courts in India. तो ये सबसे बड़ी बात हो जाती है कि जो भारत के अदालत के द्वारा इन्फोर्सेबल हो ऐसा अधिकार वो ह्यूमन राइट्स के परिभाषा में आता है और जिसके अंतर्गत right to life, liberty, equality और डिग्निटी जो कि गारंटीड है कहाँ पर, कॉन्स्टिट्यूशन में, और इन्फोर्सेबल है बाय कोर्ट से। तो ये जो है बातें ह्यूमन राइट के अंतर्गत सेक्शन टू में protection of human rights act में की गई है। तो दोनों में यही मूलभूत अंतर है कि यहाँ पर अगर आपका उल्लंघन होता है तो आप संयुक्त राष्ट्र संघ के पास जाते हैं, कोई कोर्ट के पास आप नहीं जा सकते हैं। पर सेक्शन टू में जो राइट आपके बारे में बात किया गया है, अगर इसका उल्लंघन होता है तो आप अदालत का दरवाजा खटखटा सकते हैं। ठीक है, तो दोनों में यही अंतर है कि ये enforceable by courts in India है और यहाँ पर ऐसी कोई बात इन्फोर्सेबल नहीं की गई है। अगर ऐसा कुछ उल्लंघन होता है तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो है इसका संज्ञान लेता है। ठीक है, अब आगे हम लोग राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में पढ़ेंगे। इसकी स्थापना 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है, यह अभी आपको मैंने बताया। वर्तमान अध्यक्ष इसके हैं अनिल कुमार मिश्रा, अभी जून में ही इनका अपॉइंटमेंट हुआ है। सुप्रीम कोर्ट के सेवानिवृत्त न्यायाधीश हैं ये। ये जो स्टार मार्क मैंने किया हुआ है, ये बेसिकली जो संशोधन अभी 2019 में हुआ है, इसमें ये चेंजेस लाए गए हैं। पहले सुप्रीम कोर्ट के जो सेवानिवृत्त न्यायाधीश थे, इनको जो है मानवाधिकार आयोग का जो है अध्यक्ष नहीं बनाया जाता था, सिर्फ जो कार्यरत न्यायाधीश होते थे उन्हीं को बनाया जाता था। तो जहां जहां भी ये स्टार चिन्ह लगा हुआ है तो आपको ये समझना है कि 2019 में ये संशोधन के द्वारा इसमें कुछ परिवर्तन किया गया है, इसलिए मैंने ये जो स्ट्रिक चिन्ह लगाया हुआ है। मैं आपको बता भी दूंगा कि क्या-क्या चेंजेस हुए हैं और पहले क्या-क्या प्रोविजंस था। कुल सदस्य इसमें 12 होते हैं, मीन्स एक अध्यक्ष और उसके अलावा 12 सदस्य। ये 12 सदस्य कौन-कौन से होते हैं, किस-किस क्षेत्र से होते हैं, उसको हम लोग समझते हैं। तो इस 12 सदस्य में जो 5 सदस्य होते हैं वो अपॉइंटेड होते हैं, मीन्स नियुक्त किए जाते हैं, और जो 7 सदस्य होते हैं वो एक्स ऑफिशियो मेंबर होते हैं, मीन्स पदेन सदस्य होते हैं। अब पदेन सदस्य का मतलब बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, तो मैं एक बार बताना चाहूँगा कि पदेन सदस्य ऐसे होते हैं जैसे कि आप एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि जो नीति आयोग का जो अध्यक्ष है वह कौन होगा, तो भारत का प्रधानमंत्री होगा। तो अभी कौन है, तो हमारे जो नरेंद्र मोदी जी हैं प्रधानमंत्री, वह नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। मीन्स जो भी भारत का प्रधानमंत्री होगा वही नीति आयोग का अध्यक्ष हो जाएगा। ठीक है, इसका अर्थ है कि यह पोस्ट डिफाइंड होता है कि उस पोस्ट पे जो आएगा वो उसका जो है वो सदस्य हो जाएगा या फिर अध्यक्ष हो जाएगा। तो पदेन सदस्य हम इस तरह से बताते हैं। या कहें कि आप एग्जाम्पल के तौर पर अगर दिखाएं कि ये कोई बी कोई संस्था है, अगर ये कहा गया है कि संस्था बी का जो हेड है वो वही होगा जो संस्था ए का सुप्रीम होगा। तो संस्था ए का सुप्रीम अगर एक्स बनता है तो यही संस्था बी का हेड हो जाएगा। अगर संस्था ए का सुप्रीम अगर एक्स को हटाकर वाई को बना दिया जाता है तो अब वाई जो है संस्था बी का हेड हो जाएगा। तो यही पदेन सदस्य का सिंपल सा अर्थ है। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा। अब नियुक्त पांच सदस्य जो है वो कहाँ कहाँ से चुन के आते हैं उसे हम लोग देखते हैं। तो ये पांच में से दो जो है वो न्यायिक क्षेत्र से होते हैं, जुडिशियल फील्ड से होते हैं, और तीन जो है वो जनरल फील्ड से होते हैं, सामान्य क्षेत्र से होते हैं। इस न्यायिक सदस्य जो है, ये दो सदस्य, इनका चुनाव कौन करता है या फिर ये कैसे चुने जाते हैं? तो ये एक इसमें से सुप्रीम कोर्ट का वर्किंग या रिटायर्ड जज होना चाहिए, ठीक है। एक जो होता है वो सुप्रीम कोर्ट का वर्किंग या रिटायर्ड जज, पहले संशोधन के पहले, इसमें मैंने ये लाल स्टिक लगाया हुआ है, इसका अर्थ है कि संशोधन के पहले सिर्फ वर्किंग जज को ही लिया जाता था, पर संशोधन के बाद इसमें रिटायर्ड वर्ड को भी ऐड कर दिया गया। मीन्स अब सुप्रीम कोर्ट का कोई अगर रिटायर्ड जज भी होगा तो वह इस न्यायिक सदस्य के तौर पर इसमें शामिल हो सकता है। और जो दूसरे सदस्य होंगे वो हाई कोर्ट का वर्किंग या रिटायर्ड चीफ जस्टिस होगा, मतलब इसका चीफ जस्टिस होना चाहिए, ठीक है। तो दो सदस्य, एक सुप्रीम कोर्ट का वर्किंग या रिटायर्ड जज और दूसरा हाई कोर्ट का वर्किंग या रिटायर्ड चीफ जस्टिस। अब इस सामान्य क्षेत्र में कौन आएंगे? तो मानव अधिकारों के विशेषज्ञ, मीन्स जो मानव अधिकार ह्यूमन राइट के जो एक्सपर्ट होंगे वो इस सामान्य वाले कोटे में आएंगे। और इसमें भी तीन सदस्य में एक कम से कम जो है वो महिला होनी चाहिए, मीन्स तीन जो सदस्य आएंगे उसमें कम से कम एक महिला होनी चाहिए। तो इन बातों का जो है ध्यान में रखा जाता है। अब इस पांचों सदस्य का जो है नियुक्ति तो होता है, पर नियुक्त कौन करता है उसे हम लोग आगे देखेंगे। और ये पदेन सदस्य जो होता है सात, ये कौन होते हैं? तो इसमें एक होते हैं नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज के जो चेयरमैन होंगे वो होंगे, दूसरा नेशनल कमीशन फॉर वुमेन के चेयरमैन, तीसरा national commission for SC schedule caste के चेयरमैन, चौथा नेशनल कमीशन फॉर एसटी के चेयरमैन। संशोधन के पहले सिर्फ यही चार ही मेंबर होते थे, पर संशोधन के बाद जो है अब तीन मेंबर और जोड़ दिया गया। कौन कौन सा? National commission for backward backward class या क्लास वर्ड छूट गया, आप जोड़ लेंगे। National commission for child protection, बाल संरक्षण के जो कमीशन के जो अध्यक्ष होंगे, और chief commissioner for person with disability, इस तीनों को भी जो है इसमें शामिल कर दिया गया। तो पहले चार हुआ करता था, अब ये टोटल पदेन सदस्य जो है वो सात हो गया है। अब हम लोग आगे देखते हैं कि जो नियुक्त सदस्य मैंने पांच बताया, इसकी नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति एक समिति की अनुशंसा पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो ये समिति कौन है, इस समिति में कौन कौन से सदस्य होते हैं? तो ये समिति ये छह मेंबर से मिलकर बनी हुई होती है, जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर इसके चेयरमैन होते हैं, सेकेंड लोकसभा स्पीकर इसका एक मेंबर होता है, deputy chairman of Rajya Sabha, leader of opposition in Lok Sabha, leader of opposition in Rajya Sabha और गृह मंत्री होम मिनिस्टर इसके सदस्य होते हैं। और चेयरमैन कौन होते हैं? प्राइम मिनिस्टर। मीन्स लोकसभा से दो मेंबर रहेंगे, राज्यसभा से दो मेंबर रहेंगे और एक होम मिनिस्टर रहेगा और एक प्राइम मिनिस्टर रहेगा। तो इस तरह से छह सदस्य मिलकर जो भी अनुशंसा करेंगे राष्ट्रपति उसको नियुक्त करता है इस नियुक्त सदस्य वाले पद के लिए।
ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि अब आपको समझ में आ गया होगा। एक बात और आप ध्यान में रखेंगे कि अगर इस छह मेंबर्स में कोई भी ऐसा अनुपस्थित होता है कि छह मेंबर में से चार ही उपस्थित हैं और दो जो है वो एब्सेंट है, तो ऐसे केस में इसके द्वारा जो अनुशंसा किया गया है वो रद्द नहीं माना जाएगा और उसको ही राष्ट्रपति उस पर अपनी मोहर लगाएगा। अब आगे देखते हैं कि अध्यक्ष और सदस्य की पदावधि कितनी होती है, टर्म ऑफ ऑफिस कितना होता है। तो यह तीन साल या सत्तर साल जो भी पहले हो जाए। अगर आपका सत्तर एज आप पहले ही अचीव कर लेते हैं तो आप उसी समय रिटायर हो जाएंगे इससे, और अगर आपका तीन साल पूरा हो जाता है और आप पैंसठ साल के ही होते हैं तो भी आप इससे रिटायर हो जाएंगे। तो जो भी पहले अटेंड कर लें आप, वही आपका टर्म्स ऑफ ऑफिस होता है। पहले ये पाँच साल था, इसको घटाकर तीन साल कर दिया गया है। इसमें और भी है कि आप पुनर्नियुक्ति के पात्र माने जाएंगे। अगर आप एक बार इसके पद को स्वीकार करते हैं और आप दूसरी बार भी एलिजिबल होते हैं तो आप पुनर्नियुक्त हो सकते हैं। साथ में जो है रिटायरमेंट के बाद जो है भारत या राज्य सरकार के अधीन किसी और नियोजन के आप पात्र नहीं होंगे। मीन्स एक बार आप जब इसके सदस्य या चेयरमैन बन जाते हैं तो यहाँ से रिटायर होने के बाद, मीन्स इस ऑफिस से को छोड़ने के बाद जो है आप किसी भी पद के लिए भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन आप नियोजन प्राप्त नहीं कर सकते हैं। वर्तमान अध्यक्ष जो है एनएचआरसी के, मैंने बताया कि वो अरुण कुमार मिश्रा जी हैं, जो कि अभी जून में ही अपॉइंटेड हुए हैं। और झारखंड के बारे में अगर देखा जाए कि झारखंड ह्यूमन राइट्स कमीशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, तो यह संतोष कुमार सतपथी जी, जो कि अभी एक्टिंग चेयरमैन के तौर पर काम कर रहे हैं। ठीक है, तो इन बातों को आप ध्यान में रखेंगे। अब एनएचआरसी से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, उसे भी देखते हैं। इसके पहले अध्यक्ष कौन थे, तो जस्टिस रंगनाथ मिश्रा जी इसके पहले अध्यक्ष थे। पहली महिला सदस्य हमेशा बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो श्रीमती फातिमा बीबी जो है इसकी पहली महिला अध्यक्ष थी। और अभी तक कौन कौन से अध्यक्ष रह चुके हैं इसको आप ध्यान में रखें, क्योंकि कई बार जो है एग्जाम में थोड़ा ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया जाता है जिसकी हम लोग उम्मीद नहीं करते हैं। आपको चार नाम दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इसमें कौन से एनएचआरसी के जो है चेयरमैन वो नहीं रहे हैं, तो आप ध्यान में रखें। बहुत सारी संस्था है, उतना तो पॉसिबल नहीं हो पाता है, फिर भी अगर आपका पढ़ा हुआ रहेगा तो हो सकता है कि आपको वहाँ पर एग्जाम में क्लिक कर जाए। तो एम एन वेंकट चलैया जी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं, जी एस वर्मा जी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं, जस्टिस ए एस आनंद जी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं, जस्टिस एस राजेंद्र बाबू जी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं, श्री के जी बालाकृष्णन जी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं और जस्टिस एच एल दत्तू जी भी इसके अध्यक्ष रह चुके हैं। मिस अरुण कुमार मिश्रा जी के पहले श्री एच एल दत्तू जी ही इस एनएचआरसी के अध्यक्ष के पद पर आसीन थे। अब हम लोग जनरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के पढ़ेंगे कि ह्यूमन राइट्स की जो पीढ़ी है कैसे कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ है, कैसे कैसे इसका विकास हुआ है और कैसे कैसे जो है मानवाधिकार का जो डिमांड बढ़ा है उसको हम लोग किस तरह से सेग्रीगेट हम लोगों ने किया है उसे हम लोग देखते हैं। तो फर्स्ट जनरेशन, अब जनरेशन का क्या अर्थ होता है, जैसे कि आपने मोबाइल में देखा होगा कि पहले फर्स्ट जनरेशन था, फिर सेकंड जनरेशन आया, फिर थर्ड जनरेशन आया, अब फोर्थ जनरेशन की बात हो रही है, अब फिफ्थ जनरेशन की बात हो रही है। तो उसी तरह से जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हैं, आप विकास की पथ पर आगे बढ़ते जाते हैं, तो आपका जो एडवांसमेंट होता है वो और आगे बढ़ते चले आता है और आप नए नए जनरेशन की बात करने लगते हैं। तो फर्स्ट जनरेशन में सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, मैंने पीछे बताया था कि आगे इसकी मैं दोबारा चर्चा करूंगा। तो यही है, फर्स्ट जनरेशन में सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, ठीक है, इसकी बात की गई है, जो कि आपका जो universal declaration of human rights उसमें जो आर्टिकल वन टू ट्वेंटी टू तक था या ट्वेंटी वन तक था, जो आप देख लेंगे, उसमें जिस राइट्स की बात की गई थी वो फर्स्ट जनरेशन की राइट्स थी। मीन्स क्या क्या था वो? Right to life, right to equality और equality before the law. Means पहले देशों को इन राइट की बात करनी है, पहले लोगों को, पहले देश को, अपने लोगों को ये राइट जो है वो देना है। उसके बाद जब ये आप राइट दे देंगे और आप इतने संबल हो जाएंगे कि अगर कि आप नेक्स्ट स्टेप पे जा सकते हैं, तो आप फिर सेकेंड जनरेशन राइट्स की बात करते हैं। इसमें क्या आता है? Economic, social and cultural rights, जैसे right to food, right to housing, right to health care, right to social security, right to unemployment benefit. तो इन राइट की बात आप फर्स्ट जनरेशन की बात की बात करते हैं। मीन्स जैसे कि आपने डिक्लेरेशन में देखा था कि आर्टिकल बाईस से लेकर सत्ताईस तक शायद वहाँ पर वो सक, जो राइट्स की बात की गई थी वो बेसिकली सेकेंड जनरेशन की राइट्स थी। अब थर्ड जनरेशन की राइट्स को देखते हैं कि इसमें कौन कौन सा आता है। तो थर्ड जनरेशन में ग्रुप एंड कलेक्टिव राइट्स और सॉलिडरिटी राइट्स की बात करते हैं हम लोग। इसमें क्या क्या आता है? तो right to healthy environment, right to natural resources, कि स्वच्छ वातावरण आपको मिलना चाहिए, नेचुरल रिसोर्सेज पे आपका राइट होना चाहिए, right to economic and social development पे जो है इसका अधिकार आपको मिलना चाहिए, eradication of all types of social discrimination, mean सभी तरह का जो सामाजिक आपके साथ भेदभाव किया जाता है उसका जो है खत्म होना चाहिए, उस वो इरेडिकेट होना चाहिए, ऐसी राइट की बात की जाती है थर्ड जनरेशन में। अब फोर्थ जनरेशन का भी बात किया जा रहा है, पर अभी तक ऐसा कोई लिखित दस्तावेज नहीं है, पर लोगों द्वारा कहा जाता है कि फोर्थ जनरेशन में टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट एंड इंफॉर्मेशन की बात की जाएगी, जैसे right to equally access computing and digital spaces, right to digital security, मतलब डिजिटल सिक्योरिटी की बात जो है वो राइट, उसका राइट आपको मिलना चाहिए, right to access one's own digital data, अपने डिजिटल डेटा को आपको जो है एक्सेस करने का अधिकार मिलना चाहिए। मीन्स एक तरह से कहें कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जो राइट आपको मिलना चाहिए, जिसमें कि आप डेटा प्राइवेसी की बात करते हैं, तो ऐसे सब राइट आपको फोर्थ जनरेशन में मिलना चाहिए, इसकी बात जनरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स में की जाती है। इसी पे बेस्ड जो है एक question Jharkhand public service commission के द्वारा सिक्स JPSC में पूछा गया था, उसको हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन था कि eradication of all types of social discrimination comes under which generation of human rights, सभी प्रकार के सामाजिक विभेद का उन्मूलन मानवाधिकार की किस पीढ़ी के अंतर्गत आता है। तो यहाँ पर जो टिक किया गया है इसको आप सही नहीं माने, मैंने नेट से इसको कॉपी किया है तो मे बी किसी ने इसको किया होगा टिक, मुझे नहीं पता, पर आ, आपके अनुसार इसका आंसर क्या होना चाहिए। तो फोर्थ जनरेशन तो हो ही नहीं सकता है क्योंकि इसमें डिजिटल स्पेस की बात की जाती है। फर्स्ट जनरेशन में सिविल एंड पॉलिटिकल राइट की बात की, की जाती है, इसमें सोशल का तो बात ही नहीं है। सेकेंड जनरेशन में भी आपका जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात की जाती है, राइट टू वर्क की बात की जाती है। थर्ड जनरेशन में बेसिकली जो बात की जाती है eradication of all types of social discrimination की बात की जाती है। जैसा आप यहाँ पर देखें कि थर्ड जनरेशन में ही बात की गई है eradication of all types of social discrimination, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री।
तो इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो जब तक आप थोड़ा सा डीप में नहीं पढ़ेंगे तो इसके क्वेश्चन को सॉल्व कर पाना उस आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखें। जो भी मैंने अभी तक बताया उसको आप एक दो बार देख लें तो आपके लिए काफ़ी वो बेनिफिशियल होगा। और मैं उम्मीद करता हूँ कि ह्यूमन राइट्स से कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपका बिल्कुल भी नहीं छूटेगा। कुछ टॉपिक और बचे रह गए हैं, उसे भी हम लोग आगे देखते हैं अभी कि ह्यूमन राइट्स के कन्वेंशन कौन कौन से हुए थे। आपको बस इसे ध्यान में रखना है, इसको रटना नहीं है। The International Convention on Elimination of All Forms of Racial Discrimination, यह 1965 में इसको अडॉप्ट किया गया था इस कन्वेंशन को, और यह फोर्स में कब से आया, प्रभाव में कब से आया, उन्नीस सौ उनहत्तर में। तो आपको कौन सा ईयर याद, याद रखना है, आप एडॉप्शन का ईयर याद रखें, मीन्स 1965 जो है ये वाला वर्ष जो है आप याद रखें। ये आपके एग्जाम में एडॉप्शन के बारे में ही पूछा जाएगा, फोर्स में कब से आएगा इसका उतना बात आपसे नहीं किया जाएगा। सेकेंड जो है Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, इसका एडॉप्शन 1979 में हुआ था और फोर्स में कब आया, 1981 में। अगला है Convention Against Torture and Other Cruel, Inhuman और डिग्रेडिंग ट्रीटमेंट और पनिशमेंट, इस कन्वेंशन को 1984 में जो है इसे अडॉप्ट किया गया था और यह प्रभाव में कब से आया, 1987 में। आप सिर्फ ये कब अडॉप्ट किया गया था इस ईयर को ही आप ध्यान में रखें, क्योंकि सारी चीज़ों को ध्यान में रखना पॉसिबल भी नहीं है और उतना ज़रूरी भी नहीं है। ठीक है, अगला है Convention on the Rights of Child, ये कब अडॉप्ट किया गया था, 1989 में। प्रभाव में कब आया, 1990 में। International Convention on the Protection of the Rights of All Migrant Workers and Members of their Families कब अडॉप्ट किया गया, 1990 में। प्रभाव में कब से आया, 2003 में। Convention on the Rights of Person with Disabilities कब अडॉप्ट किया गया, 2006 में, और प्रभाव में कब से आया, 2008 में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस हैं जो कि आपको ध्यान में रहने चाहिए। आपको मैच करने के लिए एग्जाम में हो सकता है कि पूछ दिया जाए कि आपको इधर कन्वेंशन का नाम दे दे और इधर ईयर दे दे, और ईयर जो है मोस्ट प्रोबेबली मैं उम्मीद करता हूं कि एडॉप्शन का ही आपसे आपको दिया जाएगा। ठीक है, अब हम लोग International Bill of Human Rights देखते हैं कि यह क्या है। तो the International Bill of Human Rights was the name given to UN General Assembly Resolution 217 and two international treaties established by the United Nations. Means जो यूएन जनरल असेंबली का रिजोल्यूशन नंबर 217 है और इसके अलावा दो इंटरनेशनल ट्रीटीज, इसको सम्मिलित रूप से जो हम लोग इंटरनेशनल बिल के नाम से जानते हैं, International Bill of Human Rights. It consist of, इसमें क्या-क्या शामिल है, तो the Universal Declaration of Human Rights 1948 जो भी आपको मैंने बताया, the International Covenant on Civil and Political Rights 1966 जिसके मैंने चर्चा की अभी, और the International Covenant on Economic Social and Cultural Rights 1966। तो इन तीनों को जब हम मिला देते हैं तो इससे हम लोग सम्मिलित रूप से क्या करते हैं, International Bill of Human Rights. तो इसको भी आप ध्यान में रखेंगे। हो सकता है कि आपको यह पूछा जाए कि International Bill of Human Rights क्या है, आपकी ये, आपको ये तीन नाम दे दिया जाए और इसके अलावा एक चौथा नाम भी दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि इसमें कौन सा जो है International Bill of Human Rights में शामिल नहीं है, तो आपको ये ध्यान में रहेगा तो बहुत ही आसानी से आप इसको टिक कर सकते हैं।
अब हम लोग अंत में देखते हैं कि ह्यूमन राइट्स थीम जो है 2020 का वह क्या है। Recover better stand up for human rights, यह ह्यूमन राइट्स थीम है 2020 का, इसको आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि बहुत बार एग्जाम में जिस साल एग्जाम होता है उस साल का जो है या तो थीम पूछ लिया जाता है या फिर कुछ ऐसा टैगलाइन पूछ लिया जाएगा। तो 2021 का ऐसा अभी कुछ आया नहीं है, तो 2020 का आप लोग याद रखेंगे कि यह है recover better stand up for human rights. तो इसके साथ हमारा ह्यूमन राइट्स का पूरा टॉपिक जो है वो यहाँ पर खत्म होता है। आपको अगर इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप JSSC Education App को Download कर लें, वहाँ सारा पीडीएफ में, चाहे वो JSSC एग्जाम से रिलेटेड हो या फिर BPSC से रिलेटेड हो, जो भी वीडियो मैं डालता हूँ उसका सारा पीडीएफ जो है JSSC Education App पे मैं अवेलेबल करा देता हूँ। अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा JSSC Education से रिलेटेड या फिर आने वाले वीडियो से रिलेटेड, तो आप उसके लिए इस टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, वहाँ पर सारा जो इन्फॉर्मेशन आपको दिया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों से शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप जितना शेयर करेंगे, जितने लोग हमसे जुड़ेंगे, हमें उतना ही ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। आप खुद ही समझ सकते हैं कि अगर किसी वीडियो को अगर 10 लोग देख रहे हों और किसी वीडियो को अगर 10,000 लोग देख रहे हों तो किस वीडियो को बनाने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तो आप लोग अगर चाहते हैं कि रेगुलर वे में आते रहे, जल्दी जल्दी आता रहे, तो आप लोग जरूर उसको शेयर करें। जितने भी ग्रुप से आप जुड़े हुए हैं, चाहे वो टेलीग्राम ग्रुप हो, व्हाट्सएप ग्रुप हो, फेसबुक ग्रुप हो, जहाँ जहाँ भी आप जुड़े हुए हैं वहाँ पर इस वीडियो को जरूर शेयर करें। आपको यह वीडियो कैसा लगता है आप कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं। किसी भी इंप्रूवमेंट की अगर ज़रूरत हो तो आप वो भी मुझे बताएं। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाले हर वीडियो का इन्फॉर्मेशन आपको पहुंच जाए। Thanks for watching this video. मिलते हैं अगले क्लास में।